नमस्कार मैं शिवांगी चौधरे और आप देख रहे हैं आज तक भारत कृती सेनन करीना कपूर खान और तब्बू की फिल्म क्रू ने 29 मार्च को सिनेमा घरों में दस्तक दे दी है इस महिला प्रधान सिल्म को फैंस की ओर से बहुत प्यार मिल रहा है हर किसी को मूवी की कहानी खूब पसंदा रही है ऐसे में ये ओडियन्स के दिलों पर राज कर रही है पहली बार है कि जब तब्बू करीना और कृती ने एक साथ स्क्रिन शेयर की है और आते ही गदर मचा दी है क्रू दर्शको को गुदगुदाने में काम्याब रही है कमाई अपने नाम की है मूवी में कॉमेडी के साथ ग्लैमर का भी शांदार तरका लगा है जिसे जान मूवी में आ गई है अब मूवी को सिनेमा घरों में रिलीज हुए दो दिन पूरे हो गए है ऐसे में इसका बॉक्स ओफिस कलेक्शन भी सामने आ गया है मोस्ट अवेटेड फिल्म क्रू को लेकर फैंस के बीच बस बना हुआ था अब जैसे ही फिल्म ने सिनेमा घरों में एंट्री ली है तो त्रियेटर में दर्शकों की भीड उमर आई है फिल्म को सभी की ओर से अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है अब फिल्म का लेटेस कलेक्शन भी सामने आ गया है सैक निला की रिपोर्ट के अनुसार फिल्म ने अपने रिलीस के दूसरे दिन 9.6 करोड का कलेक्शन किया है अब मूवी की कुल कमाई 18.8 करोड हो गई है अगर हमें ये कहें कि बीते साल जवान रिलीस के बाद किसी और मूवी ने बॉक्स आफिस पर आग लगा दी है तो वो है क्रू इसके कमाई ने सभी को हैरान कर दिया है इस मूवी ने साल रिलीस हुई कई फिल्मों को पचारते हुए बढ़त हासिल कर दी है अब फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की अगर बात करें तो मूवी ने ओपनिंग डे पर ही 9.25 करोड की कमाई की थी वहीं दूसरे दिन 9.6 करोड का कलेक्शन किया है समय भारत में दो दिनों की कुल कमाई 18.85 करोड हो गई है वहीं Worldwide Collection की बात करें तो जो पहले दिन 20 करोड पहुँच गया था वो अब 30 से 40 करोड पहुँच गया है रेहा कपूर और एकता कपूर के को प्रोडक्शन में बनी इस फिल्म को मेकर्स ने करीब 60 करोड रूपए की लागत से बनाया है फिल्म का बजट इसकी एरलाइन थीम की वज़े से बढ़ा है ऐसे में जरूरी है कि मूवी हिट का स्टेटस हासिल करने के लिए कम से कम 75 करोड रूपए की कमाई करें या आकड़ा मूवी कितने दिनों में हासिल कर पाती है ये देखने वाली बात होगी अगर कमाई की यही रफ़तार जारी रही तो क्रू जल्द ही या आकड़ा पार कर लेगी फिल्याल इस खबर में इतना ही बाकि इस खबर पे आपकी क्या राय है हमें कमें सेक्षे में कमें करके जरूर बताए और हमारे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और जनकारी आप तक हम पहुंचा सकें